राम राम जी, नमस्ते, जय श्री श्याम, राधे राधे। कैसे हो आप सब? आप सबका आपके अपने channel village life with Seema में स्वागत है। तो जी दिन है बुधवार और इस टाइम पे सुबह के साढ़े आठ हो चुके हैं, जिस टाइम से मैंने अपना व्लॉग शुरू किया है। तो मैं तैयार हो चुकी हूँ और आध्या भी तैयार हो रही थी। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ अपने लिए चाय, क्योंकि चाय अब मैं दो टाइम ही पीती हूँ, एक तो तीन बजे और एक सुबह साढ़े आठ के करीब पीती हूँ, क्योंकि सुबह मैंने पानी और जो जीरा पानी है वो शुरू कर दिया है, तो फिर ये टाइम तो हो ही जाता है। और चाय भी मैं गुड़ की पीती हूँ, क्योंकि जो चीनी है ना वो मैंने बिल्कुल छोड़ दी है, चीनी और नमक। नमक तो खैर वो नमक तो हम खाते ही नहीं है, सेंधा नमक ही खाते हैं। और यहाँ पे बस जो गुड़ है वो डालूँगी चाय में उबलने के बाद। काम हमने सारा कर दिया है घर का भी और वीडियो का भी कुछ काम मुझे सुबह के टाइम पे ही करना पड़ा, तो अभी अपलोड तो मैंने कर दी थी और बस अभी कुछ काम रहता है वो देखूँगी, अगर टाइम लगा तो अब कर दूँगी, वरना फिर आने के बाद ही करना पड़ेगा। और आद्या को डांस क्लास में छोड़ना है और फिर मेरी माँ को लेकर के जाना है, क्योंकि मास्टर जी का फ़ोन आया था कि भाई एक बार ना सारे जो कागज़ हैं वो दिखा करके आने हैं। पेंशन नहीं बन रही है ना मेरी माँ की, वैसे तो उम्र भी हो रखी है, बैसठ तिरसठ साल की हो रखी है, कागज़ों में भी और वैसे भी। ये नहीं कि भाई सिर्फ कागज़ कागज़ों में है, लेकिन पता नहीं क्यों वो बोल देते हैं कि भाई हमने तो अपना सारा काम कर दिया है, अब आगे से ही लिस्ट में नाम आएगा, लेकिन वो लिस्ट में नाम नहीं आता, हर बार यही होता है। तो यहाँ पे हमारी जो चाय है वो बन चुकी है, बस मैं अभी चाय पीऊँगी और उसके बाद फिर चलेंगे नीचे। और यहाँ पे वही जो टूटी है वो लगाने वाला आया हुआ था। क्या हुआ, हमारे नीचे जो बाथरूम की टूटी है ना वो टूट गई थी सुबह सुबह, तो वो लगवाने के लिए बुलाया था मेरी माँ ने। पर ये जो टूटी मैं कल लेकर के आई थी ये तो वहाँ नीचे सेट नहीं हुई, इसने मना कर दिया कि ये नहीं लगेगी। फिर मैंने कहा कोई बात नहीं, ये यहाँ पे लगा दो और वहाँ पे खुद लेकर के लगा जाना जैसे भी लगे। और जय को देखो कितना खुश हो रखा है, बहुत खुश होता है ये, चाहे कोई भी मिस्त्री है, चाहे वही लकड़ी का काम करते हैं वो है, चाहे बिजली वाले हैं, चाहे पानी की फिटिंग वाले हैं या फिर घर बनाने वाले, इतना खुश होता है ये सबको देख करके और बहुत ध्यान से फिर उस चीज़ को देखता है भाई कैसे क्या कर रहे हैं, और फिर सेम वही चीज़ करेगा। तो यहाँ पे आराध्या भी तैयार हो चुकी है।
लस्सी।
तो यहाँ पे बस हमारी चलने की तैयारी हो गई है। मेरी माँ भी रोटी खाएगी और तब तक आराध्या बोतल में पानी और जो लस्सी है वो डालेगी, क्योंकि नीलम का फ़ोन आ गया था अभी लस्सी लेकर के आना हमारे लिए, और पानी की इसको क्लास में ज़रूरत पड़ेगी। मैं तब तक अपना कुछ वीडियो का काम रहता है वो कर दूँगी, कुछ वहाँ पे देखूँगी अगर टाइम लगेगा तो। और यहाँ पे जय तो फ़ायदा उठाता ही है, इसको ये था कि मम्मी जाएगी तो पैसे तो देगी ही, माए माए करके पीछे पीछे लगा हुआ था।
तो टोहाना हम पहुँच गए थे। उसके बाद मेरी माँ को यहाँ पे बैठा करके जो सारी फ़ोटो स्टेट है वो करवाई, वो दे करके मैं चली गई थी आराध्या को छोड़ने के लिए कि तब तक आप अपनी बारी का इंतज़ार करो, उस टाइम तक मैं आती हूँ। तो अब यहाँ पे हम आ चुके हैं वापस से फिर मेरी माँ के पास में, क्योंकि क्या हुआ ये टाइम था ना नौ बजे का था, तो उससे पहले हम आ नहीं सकते थे और मेरी माँ को यहाँ पे छोड़ना आज बहुत ज़रूरी था, तो उस चक्कर में हम लेट हो गए। और उन्होंने बोला था कि लेट क्या हो गए, फिर मैंने फ़ोटो स्टेट वगैरह करवाई, वहाँ पे भी भीड़ थी, तो साढ़े नौ पौने दस का टाइम हो गया था, पौने दस हो गए थे उस टाइम पे हम पहुँचे। तो वो मना कर दिया कि भाई नहीं पूरे नौ बजे आना, नौ से दस आना, क्योंकि फिर भाई उनके भी बैच होते हैं। तो फिर हम वापस से आ गए थे आराध्या को लेकर के कि कोई बात नहीं आप ना कल से शुरू कर देना क्लास। तो यहाँ पे हम बैठे रहे करीब साढ़े ग्यारह पौने बारह बजे तक, क्योंकि बारह बजे हम घर पे पहुँचे हैं, तो सीधे ही गए थे यहाँ से हम घर पे। तो बहुत टाइम तक वेट किया, नीलम मेरे साथ ही आ गई थी कि चल कोई बात नहीं मैं बैठ जाऊँगी साथ में। और यहाँ पे बहुत टाइम लग गया था क्योंकि बारह बजे हम घर पे पहुँचे हैं, तो यहाँ पे हम करीब साढ़े ग्यारह या पौने बारह बजे के करीब निकले होंगे, सीधे ही गए थे घर पे। तो इतना टाइम इंतज़ार करने के बाद भी वही जवाब है कि आपका लिस्ट में नाम नहीं है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप ये बता देना भाई यहाँ पे दिक्कत आ रही है तो उस समस्या का तो समाधान भी हो, भाई दिक्कत भी नहीं है कुछ भी और फिर लिस्ट में नाम भी नहीं आ रहा, तो क्या कर सकते थे। वापस से घर आ गए और घर आने के बाद बारह बजे तो हम आए ही थे, फिर अपना खाना पीना किया, क्योंकि मैं तो सुबह से बिल्कुल एक कप चाय में थी, बाकी तो फिर भी मेरी माँ ने और आराध्या ने तो खा लिया था। तो आ कर के खाना खा कर के हम सो गए थे। और फिर भी शाम में जो काम है ना वो थोड़ा सा लेट ही शुरू होता है, भी खाने पीने का काम ही होता है, बाकी तो सुबह के टाइम पे हो ही जाता है। तो अभी यहाँ पे मेरी माँ ने जो दूध है ना वो उतार दिया है और ये हो चुका है करीब पाँच बजे के आसपास का टाइम, सही टाइम तो मैंने नहीं देखा था। तो मैं आ गई थी नीचे दाल रखने के लिए क्योंकि भाई इसमें टाइम लगता है। तो यहाँ पे जो दाल और हल्दी नमक और जो पानी है वो मैंने डाल दिया है, बस आरा लगा करके जो दाल है वो रख दूँगी।
गिलोनी धोवा इब क्या क्या धोया करना हाँ। कौन धोवा फिर थोड़ा दूध हो जाना
रात की चिलम यूं को नहीं होंदी भाई, आ रहा मजा आया
तो मैंने सामने के सारा करया था, सारा दिन ये काम हो वो कर हाँ, सारा दिन का काम है यो।
इतनी चिलम पी ली फिर सवेरे के मन तो लग गया दो तीन दिन की पड़ी।
तू तड़का सामर के फिर देखी।
देखिए
हाँ फिर तड़का सामर के देख ली हाँ दो दिन की या एक दिन की। मैं अग्गा ले रही मेरा जी जाना है।
घणी
रोटी तोड़ मुँह करूँ मैं।
घणी फेंक दी दांडे ते।
सच्ची हूँ।
इतना करड़ा घाम है भी।
गुस्सा होगा इसके तले कोई नहीं।
गुस्सा काट लिया।
ठीक से फिर ऊपर कोई दे दिए। तो नहीं वो तो दूर दूर सी ला दे। रुक जाएगा नहीं तो बड़ा। गुस्सा फोड़ के गिर दी कस्सी। बराबर।
ए लिया वहाँ है। बिना दे दादा दुख में बियरो तास। एक घूंट चा की बना लिया।
किस दौर मिला दिया?
उसे दो है। एसी वाला दो है।
दादा साथी बता दे हमारे तो पकड़ दो खड़ी हरी को तो आगे।
<laughs> सो मावा ओड़ा जा रहे थे नहीं आज।
बोला आगे मैं चार दिन हो गए दो पाँच तो लगते हैं घर में।
हाँ इब कान पे क्यों ला रहे इसको?
मैंने उस दिन कहा था वो आज नहीं नाट दो।
फिर
ना मैं बेई बावा है ये।
बेबे का है या तो दादी का है दादा।
दादा।
दादा है बामन
बेटा पंडित से कितना ही छोटा उन्हें दादा कम है। भाई ना वो तो तेरे मामू और कहानी के।
छोटी उम्र का है। छोटी उम्र का है।
पोती कहना चाहिए फिर दादा कहे तो।
पोती।
ना बेटा दादा कहते हैं चाहे कि मेरा सारे इन दादा कम है जितने भी आवे।
ये छोटा है, है उसका पौने का छोरा उसने दादा
अपना आया करता वो फिटिंग करी थी अपने नए घर में। उसने आप तम भी दादा राम भी दादा तेरी दादी भी दादा।
इनका तो नाम है जमाना है।
तो दाल मैंने रख दी थी और उसके बाद जो प्याज टमाटर हरी मिर्च हैं वो भी काट करके रख दिए हैं। बस अब तड़का लगाना रहता है, तड़का मैं तभी लगाऊंगी जब वही खाने का टाइम होगा, उससे बस आधा घंटा पहले। और उसी टाइम पे मैं जो चावल है ना वो बनाऊंगी, क्योंकि आज हम दाल चावल बनाएंगे। तो मेरी माँ ने जो दूध ओजने का काम है वो कर दिया है और दूध निकालने के बाद मेरे काका पहले चाय पीते हैं, उसके बाद फिर होका पीते हैं। तो यहाँ पे अभी होका भरेंगे, चाय मेरी माँ ने बना दी थी। और अपना नीचे का जो काम है वो करके अब आ गई थी मैं ऊपर। अभी बहुत सारा टाइम था बीच में, क्योंकि अभी ना तो आ, मतलब जैसे चावल बनाने हैं तो वो बन सकते थे, क्योंकि वो भी मैं तभी बनाऊंगी, गरम गरम ही खाएंगे। और ना प्लांट्स में पानी दे सकते थे, अभी थोड़ी सी धूप थी तो फिर वो भी बिल्कुल ठंडा हो जाएगा। सात बजे के करीब हम देते हैं, दिन छिपने से पहले सात साढ़े सात बजे के करीब दे देते हैं। और उस टाइम पे ना लाइट आती है तो ठंडा पानी भी आ जाता है, फिर नीचे से नहीं लेकर के आना पड़ता, वरना नीचे से लेकर के आते हैं गड़ोई का अगर पानी नहीं आता जिस दिन। और पानी आ जाता है तो फिर जो ठंडा पानी आता है वो दे देते हैं।
तो तब तक मैंने सोचा कि चलो अपना कुछ और काम निपटा लेते हैं। तो ये जो डिब्बे हैं वो मैं कल लेकर के आई थी और पाँच सात बर्तन थे वो मैं धो करके रख दूँगी। तो बर्तन धो दिए थे और अभी मेरी माँ आई थी फ़ोन मिलवाने के लिए कि तेरे मामा के पास फ़ोन मिला दे कि मेरी जन्म पत्री निकलवा के सुमन ने दे देगा कि सुमन आओगी ना इब, क्योंकि मेरी माँ की जन्म पत्री नहीं है तो जन्म पत्री के कारण भी दिक्कत आ रही है। तो मामा ने तो फ़ोन नहीं उठाया था और यहाँ पे अभी जो डिब्बे धोए थे मैंने उनको मैं धूप में रख दूँगी ताकि भी जल्दी सूख जाए और फिर इनमें अपना जो सामान है वो डाल करके रख देंगे और बाकी जो डिब्बे हैं वो फिर बाद में धुलती रहूँगी। ये है कि किचन की सफाई करने से पहले सारे डिब्बे तो धुल जाएँ, क्योंकि एक दिन में ही सारा काम ना बहुत मुश्किल हो जाता है। खासकर से डिब्बों में से सामान निकाल निकाल करके फिर उनको धोना, फिर वापस से डिब्बों में सामान डालना, क्योंकि मेरे को ये होता है कि फिर अगर किचन की सफाई हुई तो डिब्बे भी सारे धुलने चाहिए, चाहे बेशक से वो मैंने सामान मैं जब भी डालती हूँ ना ख़त्म होता है तो वो मैं धो करके ही डालती हूँ, लेकिन फिर भी हो जाता है भाई मन में बहम सा। तो यहाँ पे अभी मैं काट रही हूँ खरबूजा। आराध्या अपनी पढ़ाई कर रही थी और खुशी इस टाइम पे मेरी वीडियो शूट कर रही है, क्योंकि भाई ये थोड़ा फ्री होती है तो मेरे को ये होता है कि बेटा थोड़ी बहुत क्लिप निकाल दें, और मैं नहीं मतलब वो करती हूँ भाई ट्राईपोर्ट में मैं कमी लगाती हूँ, निकाल देते हैं बच्चे वैसे भी। काम इसका बन ही चुका है, काम इसने अपना सारा निपटा दिया था। और यहाँ पे अभी हो चुका है करीब सात बजे का टाइम, हाँ सात बज चुके थे, लाइट आ गई थी। और यहाँ पे मैं बनाऊँगी मतलब दाल में तड़का लगाऊँगी और जो चावल हैं वो बनाऊँगी, तो बस उसी की तैयारी कर रही हूँ। कढ़ाई मैंने दोनों रख दी थी। यहाँ पे बच्चे लहसुन छीलने में मदद कर रहे थे, क्योंकि ना दाल में लहसुन सबसे अच्छा लगता है मेरे को, मतलब दाल में तो चाहिए, बाकी सब्जी में हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो घी डाल दिया था और उसके बाद जीरा धनिया डाल करके यहाँ पे जो प्याज हैं वो डाल दिए हैं। और अब जो सारे मसाले हैं वो डालूँगी, मतलब धनिया कसूरी मेथी बाद में डालूँगी जब दाल लगभग बन जाएगी उस टाइम पे। थोड़ी सी जो कश्मीरी लाल मिर्च है वो डाल दी थी ताकि कलर अच्छा आए। बाकी हरी मिर्च मैंने पीस ली थी टमाटर के साथ में, मतलब चॉपर में कर ली थी। और हल्दी और नमक डाल दिए थे थोड़े से प्याज टमाटर के हिसाब से, बाकी मैंने दाल में डाल ही रखे हैं। और उसके बाद जो टमाटर हैं वो भी डाल दिए हैं। यहाँ पे जो नमक है वो डाल देंगे। और तब तक आराध्या और खुशी ने लहसुन छोल दिया था, अब आराध्या ने इसको चॉपर में कर दिया था, अच्छा सा बारीक सा बना दिया था। तो यहाँ पे अब जो लहसुन है वो भी डाल देंगे। और जब मसाला तैयार हो जाएगा तो उसके बाद जो दाल है वो डालूँगी। और ये जो ब्लेड है ना चॉपर वाला, इसको मैं कभी भी सिंक में नहीं डालती, क्योंकि एक बार मैंने डाल दिया था और मेरे हाथ में ये बहुत तेज़ लगा था। उसके बाद मेरे को ना इतना डर होता है, मैं इसको यूज़ करने के बाद तुरंत धो करके रख देती हूँ अलग से, ताकि भाई जैसे कई बार ये होता है कि बच्चे भी साफ़ कर देते हैं बर्तन, थोड़े बहुत पड़े हों पाँच सात, तो फिर बच्चों के हाथ में भी लग जाए, कोई भी करे या सिंक में वैसे ही कुछ चीज़ उठाने के लिए ही चीज़ उठाते हैं उस टाइम पे भी लग जाएगा ये तो। तो जो तब तक तड़का तैयार होगा उस टाइम तक जो चावल है मैं वो भी चढ़ा दूँगी। और चावल मैंने आज बिल्कुल ही सिंपल बनाए हैं, मतलब पानी और चावल, ना जीरा डाला या थोड़ा बहुत घी डाल देती हूँ मैं, जीरा भी नहीं डालती हूँ तो घी ज़रूर डालती हूँ एक चम्मच, पर आज मैंने घी भी नहीं डाला था। और तब तक चावल रखे तब तक हमारा जो मसाला वो अच्छे से तैयार हो चुका था। कलर देखो कितना अच्छा आया था। और दाल है ना ये मसूर की है और थोड़ी सी मैंने इसमें हरी मूंग की जो दाल है वो भी मिक्स कर दी थी, दोनों ही मिक्स करके बनाई है। तो अब बस मिला करके थोड़ी देर पकाएंगे और उसके बाद जो कसूरी मेथी है वो डाल दूँगी। मन तो मेरा कर रहा था कि मैं ऊपर से तड़का लगाऊं, पर साबुत लाल मिर्च तो मेरे पास थी नहीं, और ये लाल मिर्च मैंने इसलिए नहीं डाली कि कहीं फिर ज़्यादा ना हो जाए, क्योंकि मैंने पहले भी डाल दी थी ना, इसलिए। तो खाना हमारा बन के तैयार हो चुका है और बच्चों ने गद्दे लगा दिए थे बाहर दोनों, और जो पंखा है वो लगा दिया था। बाकी ये गद्दे ना हमारे बहुत काम आते हैं। ये पहले जो हमारे डबल बेड के गद्दे थे, एक बार तो हम सोच रहे थे कि इनको दे देते हैं, नए लिए थे उस टाइम पे, फिर हमने दिए नहीं कि थोड़े बहुत में लेंगे और यूज आ जाएंगे। फिर मेरी माँ ने क्या किया, इनके बीच में से जो फालतू का था ना कबाड़ वो तो निकाल दिया और मैन मैन जो फोम सा होता है ना वो रख लिया और उसके ऊपर जो कपड़ा है वो सील दिया है। तो अब इनको ये होता है जैसे कई बार लाइट नहीं आती ना तो हम बाहर आसानी से डाल सकते। एक तो हम बाहर ही गद्दा लेकर के आए, एक अड़के हैं, और फिर वैसे भी जो सख्त वाले होते हैं ना अड़के भी, वो वाले नहीं है, ये नरम गद्दे बने हुए हैं। और बच्चे भी उठा करके कभी बाहर कभी अंदर डाल लेते हैं इनको, जब भी ये होता है कि हमें बाहर बैठना है, या फिर या तो ना दोपहर में भी इनको बेडरूम में डाल करके तब सोता है। तो हम सब बैठे हुए थे ना, जय को ये था कि दादी क्यों नहीं खा रही, बार बार मेरी माँ को बुला रहा था रुक के मार मार के। और अब मेरी माँ आ गई तो देखो पहले मेरी माँ को खिलाया है। तो मेरी माँ भी चावल नहीं खाती, ये बोलती कि मेरे तो ना ये अड़ जावे है, और मेरे काका को वैसे नहीं खाने, शुगर है, तो इसलिए मेरी माँ काका तो रोटी ही खाएंगे। तो यहाँ पे अभी बहुत मज़ा आया आज बाहर बैठ कर के खाना खाया, क्योंकि या तो अंदर बेडरूम में खाते हैं, वहाँ पे ठंड होती है इसलिए, या फिर बाहर खा लेते हैं बैठ करके। बाकी बाहर ही ठीक है, बेडरूम में तो नहीं खाना चाहिए खाना, बस खा लेते हैं। अब गर्मी होती है, ठंड के मारे बैठ जाते हैं। तो चलिए आज के व्लॉग में इतना ही। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलूंगी आप लोगों से नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।